जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि आज हम lal bhaji ki kheti garmi के मौसम में कैसे कर सकते हैं उसके बारे में आज जानेंगे। वैसे देखा जाए तो lal bhaji ki kheti ठंडी के मौसम में अधिक देखने को मिलती है और lal bhaji जो है लगभग सभी का पसंदीदा साग होता है, लेकिन गर्मी के मौसम में lal bhaji ki kheti बहुत ही कम देखने को मिलती है। इसके कई कारण हैं, जैसे कि धूप अधिक लगती है जिसके वजह से पत्ते जो हैं सूखने लग जाते हैं और पानी की कमी की वजह से भी खेती नहीं करते बहुत से लोग। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि कम से कम लागत पर गर्मी के मौसम में lal bhaji खेती से कैसे हम अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, उसके बारे में आज पूरे डिटेल के साथ जानेंगे। तो video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे खेत की तैयारी के बारे में, हमको किस तरह से खेत की तैयारी करनी है। इसके लिए जो है बलुई दोमट मिट्टी अच्छी रहती है इसकी खेती के लिए। अगर आपके पास जितना भी ज़्यादा गोबर खाद है अवेलेबल है तो आप अपने खेतों पर डाल सकते हैं, जिससे हमें अधिक पैदावार देखने को मिलेगा और साथ ही साथ खेत की उर्वरा शक्ति भी बेहतर होती रहेगी। इसके पश्चात क्या करना है, ट्रैक्टर की सहायता से हमको कम से कम दो बार गहरी जुताई कर लेना है। अगर आपके पास बैल है तो वो भी बहुत ज़्यादा अधिक बेहतर हो जाता है ट्रैक्टर की सहाय के मत अलावा। जो हम हल की सहायता से अगर हम गहरी जुताई कर लेते हैं कम से कम दो बार, तो ट्रैक्टर से बेहतर परिणाम देखने को मिलता है हमारी जुताई में। जुताई के पश्चात क्या करना है, मिट्टी को जो है हमको समतल कर लेना है, पाटा चलाकर या कल्टीवेटर की सहायता से भी आप उसको जुताई करके समतल करा सकते हैं। जुताई करने के समय में हम चाहें तो यूरिया और डीएपी का छिड़काव कर सकते हैं अपने हिसाब से, अपने बुआई के हिसाब से ही लेना है आपको यूरिया और डीएपी।
मिट्टी को जो है समतल करने के पश्चात जो है हमको अपने खेतों पर जो है छोटे-छोटे क्यारी बना देना है और बीच में एक नाली बना देना है, जिससे हमारा एक्स्ट्रा पानी जो होता है वो आसानी से बाहर निकल सके।
दोस्तों, गर्मी के मौसम में तो lal bhaji ki kheti करना उतना आसान होता नहीं है। इसके लिए हमें ग्रीन हाउस का यूज कर सकते हैं, जिसको हम लगाकर lal bhaji की पत्ती को धूप से बचा सकते हैं। जो एक्स्ट्रा धूप रहती है उससे हमें काफ़ी हद तक मदद मिल जाती है और हमारा प्लांट है, जो हमारा पौधा है, काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होने लगता है। बुआई की बात करें तो आप lal bhaji के बीज को रेत या चूल्हे की राख की सहायता से छिटकनी विधि से बुआई कर सकते हैं। आप कहीं से भी बीज ला सकते हैं, घर की पुराना बीज ना हो तो बेहतर है। आप किसी भी कृषि सेवा केंद्र पर जाते हैं और lal bhaji की बीज लाते हैं तो अच्छा आपको उत्पादन देखने को मिलेगा।
बीज की बुआई करने से पहले जो है बीज को हम कार्बनडाजिम से हमको उपचार कर लेना है, बीज के उपचार कर लेंगे तो उससे क्या होगा, जो हमारे बीज की अंकुरण क्षमता जो है काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और हमारे अधिक से अधिक जो बीज होती हैं उगने के कगार पर होती हैं, अच्छी तरह से उनका अंकुरण होता है। बीज बुआई का जो समय हम करते हैं उसको अगर हम शाम के समय में अगर बुआई करते हैं तो हमको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और उसके तुरंत पश्चात ही हमको सिंचाई कर लेना है, ज़्यादा देर वेट नहीं करना है क्योंकि गर्मी का मौसम रहता है, उतना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता नहीं है। ठीक है, बीज का अंकुरण आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा, एक सप्ताह के अंदर भी इसका अंकुरण हो जाता है। जब हमारा पत्ती की संख्या दो चार पत्ती होने लगती है तब हम यूरिया और डीएपी का छिड़काव करना चाहिए, जिससे हमारा जो पौधा है जल्दी से जल्दी ग्रोथ मिल सके। गर्मी के मौसम में जो है हर दूसरे तीसरे दिन पर हमको सिंचाई करना पड़ेगा। पानी की अगर समस्या ज़्यादा है तो आप इसकी खेती नहीं कर सकते हैं इस मौसम में। ठीक है, ये जो फसल है lal bhaji आपको एक मंथ में इसका बेचने लायक हो जाता है। मंडी या मार्केट में आप इसको ले जाकर बेच सकते हैं, इसका अच्छा रेट आपको बिकता हुआ नज़र आ जाएगा। गर्मी में जो है बहुत से कम किसान इसकी खेती करने को देखते हैं और अगर आप इसकी खेती करते हैं तो आपको अच्छा इनकम कमा सकते हैं। यह आपको एक मंथ में ही अच्छा पैसा कमा के देगी। अगर आपको जल्दी पैसे कमाना है तो आप पालक, मेथी, lal bhaji इन सब की खेती कर सकते हैं और अच्छा इनकम ले सकते हैं। पालक मेथी की खेती की अगर video आपको चाहिए तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट करें और वहाँ पे आपको video मिलेंगे, आप देख लीजिए। दोस्तों तो कैसी लगी आज की इस lal bhaji ki kheti, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। video अगर पसंद आए है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आगे भी आपको इसी तरह कंटेंट देखने को मिलते रहे। मिलते हैं अगले video में ऐसे ही कुछ खास जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।